दोस्तों IRCTC ने अपना एक नया क्रेडिट कार्ड लॉन्च कर दिया है Bank of Baroda के साथ कोलैबोरेट करके। BOB credit card है जो कि एक rupay credit card होगी। और आज के इस वीडियो में डिटेल्स में जानेंगे इसी कार्ड के बारे में कि इस कार्ड को आप कैसे ले सकते हो, क्या चार्जेज हैं और कहां-कहां आपको इस पर छूट देखने को मिलती है, क्या है एनुअल चार्जेस, सब कुछ डिटेल्स में बात करेंगे। तो बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में। लेकिन चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है ना तो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा ताकि हमें भी मोटिवेशन मिले और हम भी इसी तरह की वीडियोस आपके लिए लाते रहें। तो सबसे पहले यहाँ पर बात करते हैं लॉन्च की। तो इसको आज ही लॉन्च किया गया है इस कार्ड को और इसे आप अप्लाई कर सकते हैं अभी इसी वक्त। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिलेगी, वहाँ पर जाके आप अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले ये जानना तो ज़रूरी है ना कि ये कार्ड की चार्जेस क्या है और इसके लिए टीएनसी क्या है, कितना आपका एनुअल इनकम होना चाहिए, सब कुछ जानना ज़रूरी है। तो चलिए एक एक करके जितनी डिटेल्स सामने आई है उसको कवर करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि इस कार्ड की बेनिफिट क्या है। तो देखिए, इस कार्ड की बेनिफिट ये है कि सबसे पहला बेनिफिट है कि अगर सौ रुपया आप स्पेंड करते हो तो आपको यहाँ पर जो है चालीस रुपये तक की जो है बोनस पॉइंट, रिवार्ड पॉइंट मिलेगी। मतलब ये कि अगर सौ रुपया की आपने पे, पेमेंट करी है यहाँ पर IRCTC पे, तो आपको यहाँ पर चालीस रिवॉर्ड पॉइंट मिलेंगे। अब ये रिवॉर्ड पॉइंट कैसे काम करता है, तो उसको आप टिकट काटते हुए रिडीम कर पाओगे। अब यहाँ पर सवाल ये उठता है कि एक पॉइंट का कितना रुपया हम रिडीम कर पाएंगे। तो आप जो है एक रिवार्ड का आपको एक रिवार्ड पॉइंट अगर आपके पास है तो आप पच्चीस पैसे के बराबर होती है। जैसा कि जितने भी बैंक के कार्ड आप यूज़ करते हो जैसे एसबीआई वगैरह के, तो वहाँ पर भी आपको रिवॉर्ड मिलते हैं। तो चार सौ अगर आपके पास रिवॉर्ड पॉइंट है तो सौ रुपया में आप उसे कन्वर्ट कर लेते हो, तो कुछ इसी तरह से ये भी वर्क करता है।
तो ये तो हो गई
रिवॉर्ड पॉइंट की बात। बाकी अगर हम बात कर लेते हैं यहाँ पर डिस्काउंट की, तो एक प्रतिशत की ट्रांजैक्शन चार्ज आपको माफ़ किए जाते हैं IRCTC के वेबसाइट पे। चाहे आप IRCTC के मोबाइल ऐप को यूज़ करके टिकट काटते हो तो एक परसेंट की ट्रांजैक्शन चार्ज में आपको छूट मिल जाती है। और उसके बाद अगर आप ग्रोसरी पे कुछ परचेस करते हो वहाँ से, तो सौ जो है आपका सौ रुपया अगर स्पेंड करते हो तो वहाँ पर आपको चार रिवॉर्ड पॉइंट मिलेंगे। चालीस नहीं, चालीस आपको टिकट काटते हुए मिलेगी। जबकि आप ग्रोसरी वगैरह खरीदते हो डिपार्टमेंटल स्टोर से तो वहाँ पर आपको सौ रुपया स्पेंड करने पे चार रिवॉर्ड पॉइंट देखने को मिलेगी, जो कि आपके अकाउंट में आपको मिल जाएगा। अब इसे लिंक कैसे करना है, तो देखिए IRCTC के आपके पास जो आईडी होगी ना, वहां पर जाके आपको इस कार्ड पे एक दिया जाएगा यहाँ पर IRCTC लॉयल्टी नंबर, तो उस नंबर को डाल के इसको लिंक कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात कर लेते हैं और भी छूट की यहाँ पर, तो यहाँ पर अगर आप एक हज़ार से ऊपर के कार्ड लेने के बाद एक हज़ार से ऊपर के अगर आपने परचेस कर लिए हैं तो बोनस रिवार्ड पॉइंट एक हज़ार रुपये की मिलेगी। मतलब एक हज़ार बोनस रिवार्ड पॉइंट मतलब ढाई सौ रुपया के करीब के बराबर आप समझ सकते हो।
अगर आप कहीं पे फ्यूल भरवाते हो, अगर अपने गाड़ी में पाँच सौ रुपये से लेके तीन हज़ार के बीच में, तो वहाँ पर एक प्रतिशत की छूट आपको देखने को मिलेगी और मैक्सिमम सौ रुपया ही छूट मिलेगा एक बार में, ठीक है। इस बात को आप नोट डाउन करके रख लीजिएगा। बाकी दूसरे कैटेगरी पे या फिर ट्रेन टिकट अगर आप परचेस करते हो तो वहाँ पर जो है आपको दो रिवॉर्ड पॉइंट सौ रुपये के बदले मिलेगी, जबकि एसी पे यहाँ पर चार देखने को मिलेंगे। वहीं पे अगर हम बात कर लेते हैं इसके ईएमआई ऑप्शन की, तो यहाँ पर ईएमआई ऑप्शन भी अवेलेबल है, लेकिन 2500 से ऊपर के जो भी आप ईएमआई ट्रांजैक्शंस करते हो वहाँ पर छः महीने से छत्तीस महीने तक की ईएमआई ट्रांजैक्शंस 2500 से ऊपर के परचेस पे आपको मिल जाती है। वहीं पे साथ ही साथ आपको तीन एड ऑन कार्ड फ्री में दिया जाता है। अब एड ऑन कार्ड क्या होता है, तो देखिए आपके परिवार में आपकी बहन, आपके भाई, आपकी पत्नी जो भी होगी उसके नाम से आप तीन एड ऑन कार्ड ले सकते हैं। कंडीशन ये है कि उनकी उम्र जो है अठारह साल से ऊपर होनी चाहिए, लेकिन कार्ड लेने के लिए आपकी उम्र कितनी होनी चाहिए, तो इसकी एलिजिबिलिटी ये है कि अगर आप सैलरीड पर्सन हो, अगर आप सैलरीड पर्सन हो तो साढ़े तीन लाख से ऊपर आपका जो है एनुअल इनकम होना चाहिए, और अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड है तो साढ़े चार लाख से ऊपर आपका एनुअल इनकम होना चाहिए। इतना ही नहीं, आपकी उम्र जो है पच्चीस साल से पचास साल के बीच में होना चाहिए अगर आपने कार्ड इशू करवाया है अपने नाम पे तो। लेकिन एड ऑन कार्ड जो आपको तीन मिलेगी उसके जो जिनके नाम पे आप इशू करवाएंगे वो अठारह साल से ऊपर के होने चाहिए। तो यहाँ पर जो है इतनी जानकारी हमने अभी दी है जो निकल कर सामने आई है, लेकिन मुझे लगता है कि यहाँ पर कुछ और जानकारियाँ होगी जो सामने आ सकती है। लेकिन अप्लाई करने के यहाँ पर टीएनसी ही कुछ ज़्यादा है, पच्चीस से पचास के बीच में उम्र होनी चाहिए और सैलरी है तो साढ़े चार लाख, नहीं तो मतलब ये ऐसा नहीं है कि आपको ऐसे ही मिल जाएगी फ्री में, ठीक है। तो ये जो कार्ड लॉन्च किया गया है RuPay credit card bank of Baroda के साथ, ये कैसा लगा आपको कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। बाकी अप्लाई करने के प्रोसेस जो है नीचे आप लिंक पर क्लिक करके जाके अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो हम भी आपको वीडियो दे सकते हैं लाइव प्रोसेस के साथ, तो कमेंट जरूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा इसी तरह के वीडियोस पाते रहने के लिए। मिलते हैं किसी नई वीडियो में, दीजिए इजाज़त, thank you.